हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Gayatri Official में। आपका SSC CONSTABLE GD 2021 final result के बारे में एक नोटिस वायरल किया जा रहा है। सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है notice. Uploading of final marks of constable GD. काफ़ी कैंडिडेट्स ने पूछा कि ये सही है नहीं है, तो देखिए कोई भी नोटिस जो है उसको उसका जब तक साइट पर नहीं आ जाता तब तक उसके बारे में कुछ कहना मुश्किल होता है। लेकिन साइट से पहले भी कई बार क्या होता है कि नोटिस वायरल हो सकता है। अब यहाँ पर ये जो नोटिस है इसकी सत्यता की जब जांच की गई तो ये पूरी तरीके से नोटिस जो है वो फेक पाया गया है। देखिए आपको दिखा देते हैं कि ये एक्चुअली जो नोटिस है इसको 2018 वाली जो भर्ती है उसका नोटिस के अकॉर्डिंग इसको एडिट किया गया है। फाइल नंबर तीन एक दो हज़ार इक्कीस सी दो वॉल्यूम दो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। यहाँ पर देखिए आपको दूसरा दिखाते हैं जो एक्चुअली नोटिस जो था, फाइल नंबर सात एक दो हज़ार अठारह सी एक दो वॉल्यूम दो staff selection commission, uploading of final marks of constable GD in CAPF, NIA and SSF and rifleman GD in Assam rifle examination 2018। Same जो है वो वही किया है, ऐसा कैसा लिखने की कोशिश की गई है, सेम लिखने की कोशिश की गई है। The final result of constable GD in CAPF, NIA and SSF and rifleman GD in Assam Rifles examination 2021 will be declared। तो will be declared होगा। ये पहले भी वीडियो में हमने बताया था कि इसमें कुछ ग्रामेटिकल मिस्टेक्स हैं, लेकिन जो इसका ओरिजिनल नोटिस है जिसके आधार पर इसको एडिट किया है वो नोटिस मिल गया। और उसमें आप देखते हैं कि under secretary C one oblique two पाँच दो दो हज़ार इक्कीस का नोटिस ये जो था उसको 2018 की भर्ती का नोटिस था। उसको candidates may check their individual marks by using their registration number and registered password and click on result marks link on the candidate dashboard. This facility will be available for a period of 1 month, that is from पाँच फैब 2021 टू 6 मार्च, यानी पूरा पूरा यहाँ पर एक महीना हो रहा है। लेकिन जो नोटिस हमारे दोस्तों ने वायरल किया है वो उसमें वो यहाँ गलती कर गए, इसमें गलती हो गई। तो ये और यहाँ पर भी जो विच विल बी अपलोडेड होगा, which will which has been uploaded, तो यहाँ जो ग्रामेटिकली मिस्टेक, देखिए नकल में भी अकल की ज़रूरत होती है, तो ये नकल तो किया उन्होंने। और मैं इस तरह का जो काम कर रहे हैं उनको मैं ये कहना चाहूँगा, देखिए इस तरीके से वायरल जो है वो फेक न्यूज़ वायरल ना करें। और जो कैंडिडेट्स जिनके पास कुछ इस तरह का कोई भी नोटिस या कोई उनको कहीं से भी वो रिसीव कर रहे हैं, किसी ग्रुप में मिल रहा है, तो उसको बिना सोचे समझे उसको फॉरवर्ड ना करें। पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, रिजल्ट्स आपके तैयार हैं, रिज़ल्ट कभी भी डिक्लेयर हो सकते हैं। 31 अक्टूबर से पहले रिज़ल्ट जारी करने का मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा निर्देश जो दिया गया है एसएससी को वो बिल्कुल सही है। उसके बारे में ऑफिशियल लेटर्स कुछ वायरल हुए, ट्रेनिंग प्रोग्राम आपका बन गया है, ट्रेनिंग की पूरी तैयारियां चल रही हैं। तो पूरी पड़ताल के बाद इस नोटिस के बारे में पूरी तरीके से कहा जा सकता है कि ये नोटिस जो है वो पूरी तरीके से FAKE NOTICE है। इस तरह का नोटिस कोई एसएससी की तरफ से अभी कोई जारी नहीं किया गया है। इस तरह के नोटिस का कोई सत्यता प्रमाणित नहीं होती है। और ये नोटिस एक्चुअली 2018 की जो भर्ती है उसके आधार पर इसको एडिट किया गया है। वो नोटिस भी मिल गया है, वो नोटिस आपको दिखा दिया। सेम लैंग्वेज है, सेम डेट। हाँ, ये जो था 2018 में दो डेट को रिज़ल्ट डिक्लेयर किया गया था, बिल्कुल किया गया था 21/1 को, और उसके बाद में जो केरला का जो रिज़ल्ट था वो 28/1/2021 को आया था। तो जो नोटिस अभी वायरल किया जा रहा है कि एसएससी जीडी के रिज़ल्ट के बारे में जो नोटिस है वो पूरी तरीके से FAKE NOTICE है। इस तरह का कोई नोटिस एसएससी का साइट पर या एसएससी की तरफ से नहीं जारी हुआ है। तो बने रहिए दोस्तों चैनल के साथ, और यदि आपके भी कोई डाउट्स हैं आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। जय हिंद।